नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। bihar में विधानसभा चुनाव के प्रचार के दौरान जिस मंच पर Nitish Kumar के ऊपर आलू, प्याज और पत्थर फेंके गए, उसी इलाके में Nitish Kumar यानी कि उनकी अगुवाई वाली एनडीए ने 10 में से 8 सीटें जीत करके नया रिकॉर्ड बना दिया है। TejashwiYadav के साथ साथ पूरा महागठबंधन उस इलाके में ताकते रह गया और Nitish Kumar का जादू उस पूरे इलाके में लोगों की सड़क चढ़कर खूब बोला और 10 में से 8 सीटें उनके खाते में आईं। bihar विधानसभा चुनाव 2020 में मुख्यमंत्री Nitish Kumar की जनसभाओं में हंगामे की जमकर चर्चा रही। कहीं पत्थर तो कहीं उन पर आलू और प्याज फेंका गया। माना जा रहा था कि Nitish Kumar को इसका भारी नुकसान झेलना पड़ेगा, लेकिन चुनाव परिणाम इसके विपरीत नजर आए। मधुबनी के हरलाखी में जहां Nitish Kumar पर आलू प्याज फेंका गया, वहां से जेडीयू प्रत्याशी ने 17,815 वोटों के अंतर से जीत दर्ज की। इतना ही नहीं, मधुबनी जिले की 10 में 8 सीटों पर एनडीए प्रत्याशियों ने जीत का परचम लहराया। वामपंथ का गढ़ कहे जाने वाले मधुबनी के हरलाखी विधानसभा क्षेत्र में 3 नवंबर को मुख्यमंत्री Nitish Kumar जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान जनसभा से कुछ युवकों ने Nitish Kumar को टारगेट कर आलू और प्याज फेंकना शुरू कर दिया। इस दौरान उनके सुरक्षाकर्मी सतर्क हो गए, लेकिन Nitish Kumar ने इन युवकों को गिरफ्तार नहीं करने की अपील की करते हुए कहा कि इन्हें फेंकने दो जो फेंक रहे हैं। Nitish Kumar ने कहा था कि मुझे पता है कि ये लोग कौन हैं। जनसभाओं में हुई इस तरह की घटना के बाद अंदाजा ये लगाया जा रहा था कि यहाँ जेडीयू प्रत्याशी के लिए जीत की डगर आसान नहीं है, लेकिन जब चुनाव परिणाम सामने आए तो सभी हैरान रह गए। हरलाखी विधानसभा से जेडीयू प्रत्याशी सुधांशु शेखर ने 60,205 वोट प्राप्त कर भाजपा प्रत्याशी राम नरेश पांडे को 17,815 वोटों से हरा दिया। राम नरेश पांडे को 42,390 वोट मिले। इसके अलावा जिले की बेनीपट्टी विधानसभा से बीजेपी प्रत्याशी विनोद नारायण झा ने कांग्रेस की भावना झा को हराया। बीजेपी प्रत्याशी को 78,723 वोट मिले, जबकि भावना झा बेहद पीछे छूटते हुए महज 45,000 से कुछ ज्यादा वोट ही ला सकी। बीजेपी के अरुण शंकर प्रसाद को खजौली विधानसभा में भी जीत हासिल हुई, जबकि आरजेडी के सीताराम यादव को हार का सामना करना पड़ा। बाबू बरही सीट पर भी जदयू ने जीत हासिल की। सबसे बड़ी बात यह कि फुलपरास के साथ साथ जिले की और पूरे इलाके की आप कह सकते हैं 10 में से 8 सीटें ऐसी जिस पर एनडीए ने जीत हासिल की। ये वही इलाका है जहां पर Nitish Kumar के ऊपर सबसे तगड़ा विरोध देखने को मिला, लेकिन इस विरोध के बीच में Nitish Kumar ने शानदार जीत हासिल की और एनडीए सत्ता के करीब पहुंची। नमस्कार।